नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे कि atoxyzine syrup का उपयोग किन कंडीशंस में किया जाता है, atoxyzine syrup को कैसे लेना चाहिए और atoxyzine syrup की वजह से क्या साइड इफेक्ट्स हो सकते हैं। और यह भी डिस्कस करेंगे कि atoxyzine syrup को लेते समय क्या-क्या सावधानियां रखनी चाहिए। एटॉक्सिजाइन एक ब्रांड नेम है। atoxyzine syrup के अंदर सॉल्ट कंपोजिशन हाइड्रोक्सीजाइन होता है। atoxyzine syrup एक एंटीहिस्टामिन ड्रग क्लास की दवा है। atoxyzine syrup का उपयोग त्वचा पर रैशेस होने पर और त्वचा पर खुजली होने पर atoxyzine syrup का उपयोग किया जाता है। डॉक्टर क्रोनिक अर्टिकेरिया होने पर यानी त्वचा पर पुरानी खुजली की समस्या होने पर भी atoxyzine syrup को लेने की सलाह दे सकता है। मधुमक्खी या किसी अन्य कम जहरीले जानवर के काटने की वजह से हुई त्वचा पर रैशेस, सूजन और खुजली को ठीक करने के लिए भी डॉक्टर atoxyzine syrup को लेने की सलाह दे सकता है। atoxyzine syrup को लेने के बाद नींद अधिक आती है, इसलिए डॉक्टर atoxyzine syrup को एंजाइटी यानी चिंता को दूर करने के लिए भी atoxyzine syrup को लेने की सलाह दे सकता है। इसके अलावा डॉक्टर सर्दी जुकाम, नजला और एलर्जी के लक्षणों से राहत पाने के लिए भी atoxyzine syrup को लेने की सलाह दे सकता है। सर्दी जुकाम, एलर्जी या नजला के लक्षण जैसे नाक से पानी बहना, आंखों से पानी आना, आंख, नाक या गले में खुजली होना, छींक आना और शरीर पर कहीं खुजली होने पर आदि लक्षणों से राहत पाने के लिए भी atoxyzine syrup का उपयोग किया जाता है। साइड इफेक्ट्स की बात करें तो वैसे तो ज़्यादातर व्यक्तियों में atoxyzine syrup की वजह से कोई साइड इफेक्ट्स नहीं होते हैं, लेकिन कुछ परसेंट व्यक्तियों में atoxyzine syrup की वजह से कुछ साइड इफेक्ट्स हो सकते हैं, जैसे मुंह में सूखापन होना, सिरदर्द होना, शरीर में थकान व सुस्ती होना, नींद अधिक आना, नाक से खून आना, चक्कर आना और कब्ज होना आदि साइड इफेक्ट्स atoxyzine syrup की वजह से हो सकते हैं। atoxyzine syrup को लेने के बाद नींद अधिक आ सकती है। atoxyzine syrup की वजह से नींद अधिक आना atoxyzine syrup का एक सामान्य साइड इफेक्ट्स है और atoxyzine syrup को लेने वाले ज्यादातर व्यक्तियों में इस साइड इफेक्ट्स को नोटिस किया गया है। अब हम डिस्कस करेंगे कि atoxyzine syrup को कैसे लेना रिकमेंडेड होता है। atoxyzine syrup को खाना खाने से पहले भी लिया जा सकता है और खाना खाने के बाद भी लिया जा सकता है। आमतौर पर डॉक्टर 6 साल से लेकर 11 साल तक के बच्चों को एटॉक्सिजाइन 5 मिलीलीटर सिरप को दिन में एक ही बार और शाम के समय लेने की सलाह देते हैं और 12 साल से अधिक उम्र के व्यक्तियों को डॉक्टर atoxyzine 10 मिलीलीटर सिरप को दिन में एक ही बार और शाम के समय लेने की सलाह देते हैं। atoxyzine syrup की डोज उम्र, शरीर के वजन और बीमारी की गंभीरता के आधार पर कुछ व्यक्तियों में इससे अलग भी हो सकती है, इसलिए आपको atoxyzine syrup को आपके डॉक्टर द्वारा बताई गई डोज में ही लेना चाहिए। दोस्तों, अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा है तो कृपया वीडियो को लाइक करना व चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें। अब हम डिस्कस करेंगे कि atoxyzine syrup को लेते समय क्या-क्या सावधानियां रखनी चाहिए। किडनी फेलियर होने पर या किडनी की कोई गंभीर बीमारी होने पर atoxyzine syrup की डोज घटानी पड़ सकती है, इसलिए किडनी की बीमारी से पीड़ित व्यक्तियों को atoxyzine syrup को डॉक्टर की सलाह के बिना नहीं लेना चाहिए। atoxyzine syrup को दिन में लेने की वजह से नींद अधिक आ सकती है, इसलिए atoxyzine syrup को शाम के समय लेना रिकमेंडेड होता है। atoxyzine syrup के साथ आपको शराब का सेवन नहीं करना चाहिए। atoxyzine syrup को लेने के बाद ड्राइविंग नहीं करनी चाहिए और ऐसी मशीनों पर काम भी नहीं करना चाहिए जिन पर काम करने के लिए अधिक मानसिक सतर्कता की आवश्यकता होती है। प्रेग्नेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं के लिए atoxyzine syrup का सेवन करना रिकमेंडेड नहीं है, इसलिए प्रेग्नेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं को atoxyzine syrup को डॉक्टर की सलाह के बिना नहीं लेना चाहिए। वीडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और अगर आपका atoxyzine syrup से संबंधित कोई प्रश्न है तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं।